नमस्कार दोस्तों, आप लोग का RAM study channel में स्वागत है। यहाँ पे डिस्कस करने वाले INDIAN NAVY S S R double और एम आर के लिए PREVIOUS INTAKE PFT REVIEW। कल मैंने अपना व्हाट्सएप ग्रुप में एक पोस्ट किया था जिसमें जिसमें लिखा था मैंने कि जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो वो अपना फिजिकल और मेडिकल का रिव्यू शेयर कर सकते हैं जो कि पिछली बार दिए होंगे। तो एक कैंडिडेट ने जो है इंटरेस्टेड दिखाया है इसमें और उन्होंने अपना रिव्यू शेयर किया है, ठीक है। तो इस वीडियो में वही देखने वाले हैं ये कौन से स्टेट से हैं और इस बार जो है इन्होंने जो है एम आर में भी सिलेक्शन लिया है और S R double M भी सिलेक्शन लिया है जिसका PFT भी बाकी है, ठीक है। लेकिन प्रीवियस टाइम जो है MERIT आउट हो गए थे, जीरो पॉइंट टू फाइव से रह गए थे। पूरा डिस्कस करेंगे, चलिए चलते हैं वीडियो को, वीडियो को शुरुआत करते हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आते हैं मेन टॉपिक पे। ये रिव्यू शेयर कर, करने का मेरा सिर्फ एक ही मोटिव है, ताकि देखिए मैं यूपी से हूँ तो मैंने यूपी का अपना पूरा रिव्यू शेयर कर दिया है कि कैसे PFT होता है कैसे नहीं होता है, ठीक है। लेकिन अगर दूसरे कैंडिडेट के, दूसरे स्टेट के जो कैंडिडेट है वो कैसे जान सकते हैं कि कैसे PFT होता है, इसलिए जो है मैंने अपने व्हाट्सअप ग्रुप पे पोस्ट किया कि जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो वो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, ताकि दूसरे कैंडिडेट जो न्यू कमर है वहाँ के इंटरेस्टेड दिखा सके और उनको कोई दिक्कत ना हो PFT देने के लिए। तो ये कैंडिडेट जो है वो है अ, पंजाब से, ये पंजाब से हैं, तो पंजाब का रिव्यू शेयर करने वाले। देखिए आप लोग जो है किसी भी स्टेट से हो, लेकिन इस रिव्यू को सुन लीजिए, आपको हेल्प मिलेगी इसमें क्या क्या हुआ था क्या क्या नहीं हुआ था इनके साथ। देखिए ये, ये सर मिक्स मैंने पहले नेवी एमआर का फिजिकल मेडिकल क्लियर किया है, बट फिर फाइनल MERIT आउट हुआ। देखिए इन्होंने इस, ये कैंडिडेट जो है वो बेसिकली एमआर के लिए है ये। देखिए लेकिन एक बात मैं डिस्कस कर दूँ, एमआर और एसएसआर में कोई अंतर नहीं है, PFT में कोई अंतर नहीं है, PFT में कोई डिफरेंस नहीं है। PFT जो है एमआर एसएसआर का दोनों साथ ही होता है। तो जो भी एसएसआर डबल के कैंडिडेट है देख रहे हैं वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, आप लोग के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, क्योंकि जो है जो एमआर में होता है वही एसएसआर डबल में होता है। सोलह सौ मीटर का रेस होता है, सात मिनट में होता है और पुशअप और स्क्वाट सब सेम होता है, ठीक है। तो मैंने कहा कि सर, अ, भाई आपका रिव्यू चाहिए, क-, कब त-, कब था PFT आपका? तो इन्होंने कहा मैं आपको एडमिट कार्ड सेंड कर, करता हूँ। तो इन्होंने अपना एडमिट कार्ड सेंड किया, देख सकते हैं इनका एडमिट कार्ड है, ये इनका एडमिट कार्ड है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि इनका नाम है करणवीर सिंह और फादर्स नेम है, अ, बिंद सिंह। उसके बाद से डेट ऑफ बर्थ है तीन दस दो हज़ार बीस, उसके बाद से आगे डोमिसाइल पंजाब का है और डेट ऑफ रिपोर्टिंग था इनका सात ग्यारह उन्नीस, सात ग्यारह दो हज़ार उन्नीस, सात नवंबर दो हज़ार उन्नीस का इनका PFT था, साढ़े छः बजे था इनका PFT। प्लेस ऑफ डेस्क आप लोग पढ़ सकते हैं पूरा, ये ऑफिशियल है, ये कोई फेक नहीं बनाया है मैंने, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग इसमें। उसके बाद से ये क्या क्या डॉक्यूमेंट ले जाना है सब लिखा था इसमें, मैंने आपको बता रखा है पहले ही। अब आते हैं मेन टॉपिक पे, जो मेन टॉपिक है हमारा। अब नीचे लिखा है मैंने कि, अ, फाइनल MERIT 24 था, लेकिन मेरा twenty three, twenty three point seven five, मतलब ये जो है, ये जो, अ, कैंडिडेट है जीरो पॉइंट सेवन फाइव से जो है इनका सिलेक्शन नहीं हो पाया। कोई बात नहीं, इस बार आपका सिलेक्शन जरूर होगा, क्योंकि आपने इस बार नेवी एस और डबल, डबल ए और पी एफ, नेवी एम आर भी क्वालिफाइड किया है, ठीक है। आगे है स्टार्टिंग से बताना जो पूछूँ कितने बजे वहाँ चले गए थे, तो साढ़े पाँच बजे हम सेंटर पहुँच गए थे। उसके बाद से, उसके बाद एंट्री कितने बजे हुई, तो एंट्री जो है छः बजे इनकी एंट्री हुई। एंट्री में डॉक्यूमेंट कौन कौन से चेक हुए थे, सबसे पहले सबसे पहले हमारा एडमिट कार्ड चेक हुआ एंट्री पे ही।
एंट्री के पास जो है, जो एंट्री हुआ इनका, सबसे पहले इनका एडमिट कार्ड चेक हुआ। तो एडमिट कार्ड के बिना आप लोग मत जाइएगा वहाँ पे। फिर टेन का मार्कशीट एंड डोमिसाइल सर्टिफिकेट बाहर ही हुआ या अंदर ले जाकर? तो इन्होंने कहा नहीं, सिर्फ बाहर जो है सिर्फ एडमिट कार्ड चेक हुआ और बाद में जो है बाकी सब सेंटर के अंदर हुआ। मतलब सिर्फ जो है आप लोग एडमिट कार्ड लेके जाएंगे और जो मैंने बोला था मेल बॉक्स में जो मेल आया है उसका फोटो कॉपी निकाल के, तो वो आपका बाहर चेक होगा और सब सब कुछ डॉक्यूमेंट आपके अंदर चेक होंगे। आगे है और क्या हुआ और कौन कौन से डॉक्यूमेंट थे, तो जिनका एनसीसी था, जिनके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है वो लोग एनसीसी सर्टिफिकेट दिखा सकते हैं, वहाँ पर चेक होता है, उनको नंबर, उनको रिलैक्सेशन मिलता है वहाँ पर, ठीक है। उसके बाद फिर हमारा डॉक्यूमेंट पे स्टैंप लगाया गया। मैंने आपको डॉक्यूमेंट पे स्टैंप लगा दिखाया है कि कैसे लगवाया था स्टैंप वहाँ पे, एस एस आर का लगता है, डबल ए का लगता है। एंड चेस्ट नंबर अलॉट किया गया, चेस्ट नंबर इनका अलॉट किया गया। तो मैंने कहा तुम्हारा कितना नंबर चेस्ट था, तो इन्होंने कहा कि मुझे एक्चुअली याद नहीं है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं। बायोमेट्रिक भी हुआ, तो मैंने पूछा कि बायोमेट्रिक भी हुआ क्या, इसमें देख लीजिए मैंने पूछा है ये बायोमेट्रिक भी हुआ, तो इन्होंने कहा कि बायोमेट्रिक सबसे लास्ट में हुआ जब हम पीएफटी देकर आए थे। देखिए जो पंजाब की बात करूँ तो बायोमेट्रिक जो है वो सबसे लास्ट में हुआ, लेकिन यूपी में जो है, यूपी में सबसे पहले बायोमेट्रिक ही हुआ था। जब हम लोग गए थे वहाँ पे तो यूपी में सबसे पहले बायोमेट्रिक हुआ था, मैंने आपको डिस्कस किया था अपने वीडियो में, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट ऑप्शन में कमेंट से पूछ सकते हैं, ठीक है। रनिंग के लिए कितने का ग्रुप बनाया था, तो हमें टोटल पचहत्तर थे, मतलब इनके जो रिपोर्टिंग थे वहाँ पर सेवेंटी फाइव कैंडिडेट की रिपोर्टिंग थी, उसमें जिसमें तैंतीस का ग्रुप था, थर्टी थ्री का ग्रुप बनाया गया, दो ग्रुप बनाया गया तैंतीस तैंतीस का, उसके बाद सेवेंटी फाइव की रिपोर्टिंग थी, उसमें से सिक्सटी सिक्स प्रेजेंट होंगे वहाँ पर, इसलिए thirty three thirty three thirty three का ग्रुप बनाया गया। उसके बाद यस सेवेंटी फाइव की रिपोर्टिंग थी सिर्फ एम आर की। रनिंग कहाँ हुआ, ग्राउंड में हुआ या रोड पे हुआ? मैंने पूछा कि रनिंग जो है कहाँ पे हुआ आपका, तो सेंटर के पास ही, सेंटर के पास ही एयरफोर्स का स्कूल था। देखिए आप लोग सुन लीजिए आराम से, सेंटर के पास ही एयरफोर्स का स्कूल था, उसके ग्राउंड में हुआ, मतलब इनका अपना सेंटर नहीं था वहाँ पे, जो एयरफोर्स का सेंटर था वहाँ पे जो है ग्राउंड था, वहाँ पे इन्होंने कंडक्ट कराया था अपना रनिंग, ठीक है। रनिंग जो है, रनिंग के कितने टाइम मिला, रनिंग में जो है कितना टाइम मिला, तो पूरे सात मिनट। उन्होंने कहा पूरे सात मिनट, मतलब आपको कंप्लीटली जो है वहाँ पे सात मिनट मिलता है नेवी के रनिंग में। ज़्यादा भी मिला किसी को, तो मैंने कहा कि ज़्यादा भी मिला किसी को, क्योंकि मान लीजिए यहाँ पर जो यूपी की बात करूँ तो ज़्यादा टाइम भी मिला था लड़कों को, लेकिन वहाँ पर जो है टाइम ज़्यादा मिला है। देखिए इन्होंने कहा कि और सभी बहुत मोटिवेट भी कर, कर रहे थे, मतलब जो वहाँ पे जो स्टाफ होते हैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं आप लोगों को, ठीक है। तो आप लोग उसकी टेंशन मत लीजिए, बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं वो लोग, ठीक है। उसके बाद से ज़्यादा भी मिला किसी के, मैंने मैंने पूछा कि ज़्यादा टाइम किसी को मिला, तो उन्होंने कहा कि जी सर, रनिंग में सिर्फ एक या दो ही आउट हुए जो रुक गए थे। मतलब रनिंग के लिए आप लोग का बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि आपको रुकना नहीं है, वहाँ पे आपको रुकना नहीं है, रुक जाएंगे तो आप लोग बाहर कर देंगे आप लोग को, ठीक है। तो आपको वहाँ पे रुकना नहीं है, आप लोग चलते रहिए वहाँ पे, आप लोग सिलेक्शन ले लेंगे वहाँ पे। उसके बाद पुशअप हुआ, यस सर, पहले वो डेमो आपको करके दिखाते हैं, मैंने जैसे बताया था अपने वीडियो में कि पहले आपको डेमो करके दिखाएंगे, उसके बाद से आपको का पीएफटी कराया जाएगा।
पुशअप के बीच कितना टाइम गैप था? तो पुशअप में वन से एट तक नॉर्मल, आपको एक से लेकर आठ तक नॉर्मल कराया गया। देख ध्यान सुन लीजिए आप लोग, एक से आठ तक नॉर्मल कराया गया, फिर चार सेकंड का, चार सेकंड के लिए होल्ड रखवाते थे। मतलब एक से आठ तक तो नॉर्मल, मतलब आपको जल्दी जल्दी करने थे, लेकिन उसके बाद से जो है चार सेकंड का होल्ड करवाते थे, ठीक है। ये हो गया। पुशअप में कितने आउट हुए? तो पुशअप में एक ही आउट हुए, मतलब तैंतीस कैंडिडेट में से एक आउट हुए। रनिंग में दो तीन कैंडिडेट आउट हुए हैं, मतलब तीन कैंडिडेट आउट हुए, तीस कैंडिडेट बचे इनमें, कितने? तीस कैंडिडेट जो है बचे हैं इसमें पुशअप के बाद। उठक बैठक में कितने आउट हुए? तो उठक बैठक में एक आउट हुआ, मतलब उनतीस कैंडिडेट बचे हैं। उसके बाद मेडिकल कैसे हुआ? तो मेडिकल के लिए कहीं और ले गए या वहीं वहीं पर हुआ? तो मेडिकल भी नॉर्मल था। जी जी फिर वहीं सेंटर पर ले गए, मतलब जो ग्राउंड में था, पहले इन लोग को एयरफोर्स के ग्राउंड में स्कूल था, वहाँ पे उसके रनिंग कराने के लिए ले गए थे। उसके बाद इनको सेंटर पर ले गया गया, जो नेवी के सेंटर था। सबसे पहले क्या हुआ? फॉर्म फिलअप हुआ होगा। मैंने पूछा, मैंने कहा उनसे कि सबसे पहले क्या हुआ, तो मैंने कहा कि सबसे पहले फॉर्म फिलअप हुआ क्योंकि मेरा भी फॉर्म फिलअप ही हुआ था। तो कहा कि सबसे पहले फॉर्म फिलअप करवाया सर ने, उसके बाद हमारा, फिर हमारा हाइट वेट हुआ, मतलब हाइट वेट चेक हुआ, देन उसके बाद फिर डेंटल पॉइंट चेक हुआ, डेंटल पॉइंट चेक हुआ, फोर्टीन डेंटल पॉइंट, जैसे मैंने बताया आपको फोर्टीन डेंटल पॉइंट चेक होता है। उसके बाद से आई विजन हुआ, उसके बाद से एंड फिर नॉकनी बो एंगल चेक हुआ, एंड सभी बोन्स, सभी बोन्स को चेक किए गए, कहीं से आपको फ्रैक्चर तो नहीं है, कहीं टूटा तो नहीं है, सब चेक करते हैं ये सब। फिर ईयर वैक्स वाला चेक हुआ, ईयर वैक्स डॉक्टर चेक करता है। तो मैंने कहा कि एंड फिर नॉकनी बो एंगल, ये ये तो है, ये ये तो डॉक्टर ने चेक किया होगा, तो बोला कि हाँ ये सब पूरा जो है डॉक्टर ने चेक किया है। फिर प्राइवेट पार्ट चेक हुआ, प्राइवेट पार्ट में चेक हुआ होगा, जैसे मैंने आपको बताया कि प्राइवेट पार्ट में क्या चेक होता है, पेनिस को चेक करते हैं और आपका जो एग होता है उसको बराबर है कि नहीं उसको चेक करते हैं। फिर कलर ब्लाइंडनेस चेक हुआ उसके बाद, एंड सर साथ ही वो नोट भी कर रहे थे कि क्या क्या प्रॉब्लम है इनको। मैं फिट था, वो फिट हो गए थे। मेडिकल में कितनों को रीमेडिकल मिला, तो 20 प्लस को रीमेडिकल मिला, वो भी नॉर्मल जैसे ear wax and some dental issue के लिए। मतलब इनको जो है 30 के ग्रुप में 20 आदमी को तो रीमेडिकल मिल गया, 20 प्लस बीस प्लस कैंडिडेट को रीमेडिकल मिल गया, ठीक है। या मुझे लग रहा है कि टोटल कैंडिडेट के बता रहे होंगे, जो सेवेंटी सिक्स कैंडिडेट की रिपोर्टिंग था उस, उसकी बता रहे हैं ये लोग, ठीक है। और कुछ हुआ वहाँ पर क्या, फिर हमसे ग्रुप में बैठाकर सिंपल फार्मूलाज और आइडेंटिटी पूछे लगे, पूछने लगे। मतलब आप, आप लोगों को जो है ग्रुप में बैठाकर जो स्टाफ होते हैं वहाँ पे, उन्होंने जो है सिंपल सिंपल आइडेंटिटी आइडेंटिटीज पूछा आपसे, फार्मूला पूछा मैथ्स का या किसी का भी, तो आप लोग थोड़ा थोड़ा बहुत पढ़ के जाइएगा वहाँ पे, क्योंकि मान लीजिए चेक करते हैं कि कोई बंदा पैसा देखो तो नहीं आया, ऐसे चेक करते हैं इसलिए, ठीक है। अब आगे है कि देन हमें देन हमें भेज दिया गया घर, घर करीब एक डेढ़ बजे या दो बजे, दो क्लॉक मतलब दो बजे उनको छोड़ दिया गया वहाँ से, ठीक है। तो मैंने कहा कि थैंक यू, यही था इनका पूरा का पूरा, ठीक है, इनका पूरा रिव्यू यही था। इन भाई का तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा कर, करना चाहता हूँ कि इन्होंने अपना रिव्यू शेयर किया। और आप भी अगर रिव्यू शेयर करना चाहते हैं तो आप लोग क्या कीजिए, कमेंट ऑप्शन में लिखिए कि सर मैं रिव्यू शेयर करना चाहता हूँ, मैं इस स्टेट से हूँ, ताकि उन कैंडिडेट को जो है हेल्प मिल सके भाई, कि उन लोगों को हेल्प मिल सके, ताकि वो लोग जो है कोई दिक्कत ना हो जो न्यू कमर्स हैं।
जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो अपना रिव्यू शेयर कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर जो है वो दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में, या मैं लिख देता हूँ यहाँ पे 7081710345। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग इस पर मैसेज कर सकते हैं कि सर मुझे रिव्यू शेयर करना है, मैं ऐसी स्टेट से होता है कि उनका हेल्प हो सके, और कुछ नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। देखिए इन भाई का जो ये एडमिट ये फोटो है, तहे दिल से इन भाई का थैंक यू, आपने बहुत ज़्यादा हेल्प किया है दूसरे कैंडिडेट को और मेरी भी हेल्प की है, ठीक है। ये इनका ये इनका पूरा एडमिट कार्ड है प्रीवियस टाइम का, और इस टाइम का भी इनका जो है, इस टाइम भी इन्होंने जो है इस टाइम भी इन्होंने भी दो, दोनों में एमआर में भी S S R double select लिया है, ठीक है। तो उनको कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका सिलेक्शन जरूर होगा इस बार, आप लोग लगे रहिए। मेरिट आउट हो गए थे zero point two five number से, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर जरूर करें और चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि ऐसी ही वीडियो मैं लाता रहता हूँ। धन्यवाद।